नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग ANM को लेकर बड़ी सूचना जानने वाले हैं, जैसे कि नोटिस जो जारी किया गया है स्वास्थ्य विभाग की तरफ से, उसको लेकर बहुत सारे कैंडिडेटों के मन में डाउट्स है कि किन कैंडिडेटों का इसमें लिस्ट में नाम आया है, क्योंकि लिस्ट स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी कर दिया गया है। बहुत सारे कैंडिडेटों का इस लिस्ट में नाम भी दिया गया है, वो लिस्ट भी हम आपको दिखाने वाले हैं, जो कि लेटेस्ट अपडेट है, जो कि स्वास्थ्य विभाग की तरफ से आपको स्वास्थ्य विभाग की ऑफिशियली वेबसाइट पर ये नोटिस और ये लिस्ट देखने को मिल जाएंगे। तो उसको लेकर बहुत सारे कैंडिडेटों के मन में कन्फ्यूजन है, ANM कर्मी को भी और स्वास्थ्य कर्मी और भी डॉक्टर्स को भी लेकर, क्योंकि इसमें दोनों का लिस्ट एक साथ ज्वाइंट जारी किए गए हैं। तो वो लिस्ट हम लोग देखते हैं और उसमें सारी जानकारियाँ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, आपको सारी जानकारियाँ इस वीडियो में मिलने वाले हैं। ये जो प्रेस विज्ञप्ति जारी किया गया है इसमें नर्स के लिए भी है और किन के लिए है ये हम आपको क्लियरली बता देते हैं कि किन नर्सों के लिए है जो कि लिस्ट जो जारी किया गया है। और क्योंकि कल ने कल इसके बारे में जो बताए थे तो उसको लेकर बहुत सारे कैंडिडेटों का कन्फ्यूजन है कि ये किन के लिए है। तो जो नर्स पुराने जो बहाली पे नियुक्त हुए थे उनके लिए है, उनका जो मतलब बीच में एब्सेंट की वजह से उसको निष्कासित किया गया था, निकाला गया था, तो फिर से उनको वापस जो अपनी ड्यूटी पर बुलाया गया है, तो उसको लेकर ये लिस्ट जारी किया गया है। साथ ही इसमें बहुत सारे डॉक्टर्स डॉक्टर भी है, जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं कि जो आरोपित चिकित्सक पदाधिकारी है उसका भी नाम है, पदस्थापन का भी नाम है, कहाँ पर अपना योगदान देना है वो भी दिया गया है। यहाँ पर आप इस लिस्ट में देख सकते हैं, तो उन्हीं कैंडिडेट का नाम है, ना कि फ्रेशर कैंडिडेटों का। क्योंकि BTSC ANM के बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो जिनके मन में डाउट्स थे कि क्या ये हम लोगों के लिए रिगार्डिंग लिस्ट है या क्या कुछ है। तो ये BTSC 10709 ANM को लेकर ये लिस्ट नहीं है। जो पुराने नर्स जो बहाल हुए थे उनको किन्हीं कारणों से हटाया गया था। तो ऐसा नहीं है कि सरकार जॉब देने के बाद हटा देती है, हटाया गया था किन्हीं रीजनों से, लेकिन फिर से उसको वापस बुलाया गया है। जो, जो स्वास्थ्य स्वास्थ्य विभाग के जो सचिव थे उनके द्वारा ये निर्णय लिए गए और ये फिर से उनको वापस बुलाया गया है, तो जो कि उन्हीं का लिस्ट ये जारी किए गया है। इसमें आप सब सारा डिटेल्स देख सकते हैं और ये जो नोटिस है आपको स्वास्थ्य विभाग के ऑफिशियली वेबसाइट पर भी देखने को मिल जाएंगे, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये BTSC ANM को जो कैंडिडेट है उनके लिए लिस्ट नहीं है। BTSC ANM के कैंडिडेटों के लिए एक नई सूचना है कि आपकी जो एग्ज़ाम का डेट है वो जल्द आने वाले हैं। जैसे कि अपडेट्स जो मिल रही है, आपकी जो एग्ज़ाम होंगे वो बहुत जल्द शेड्यूल किए जाएंगे और उसको लेकर जो नोटिस है वो आप लोगों को जल्द ही जो आयोग है बीटीएससी बिहार तकनीकी सेवा आयोग, उसके वेबसाइट पर आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिलने वाले हैं। तो आप लोग अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहिए, जैसे कि हम आपको क्लास भी प्रोवाइड कर रहे हैं तो आप लोग क्लास भी अटेंड करते रहिए, क्लास आप अच्छे से करिएगा, निश्चित रूप से आपको ये निकलेंगे और आपको जॉब भी लगेगा। जितनी अच्छे से आप तैयारी करिएगा उतना अच्छा आपका सिक्योर होंगे जॉब के लिए, उतना अच्छा आपका मेरिट में मतलब कि सिक्योर होंगे, उतना ही अच्छे बेहतर मार्क रहेंगे आपके और पीडीएफ भी, जो भी कैंडिडेट पीडीएफ लेना चाहते हैं वो लोग व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करें, आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। उस, उसके रिगार्डिंग हमने आपको आ, सारा डिटेल्स भी आपको बता दिए हैं। तो इस तरीके से आप लोगों की जो तैयारी है वो मतलब अच्छे तरीके से चल रहा है और BTSC ANM वाले तैयार हो जाइए, आप लोगों का जल्द एग्ज़ाम डेट घोषित होने वाले हैं। और भी स्वास्थ्य विभाग या बीटीएससी को लेकर कोई भी सूचना आएंगे तो वो आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें जिससे कि कोई भी वीडियो अपलोड करे तो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो इस तरीके से जुड़ी जो भी जानकारी आएंगे वो निश्चित रूप से आप तक पहुँचेंगे। तो आप लोग इस तरीके से सपोर्ट करते रहिए, निश्चित रूप से आपको सारी जानकारियाँ प्रोवाइड करते रहेंगे। Thank you.